हेलो, तो आज की हमारी एक्टिविटी है precipitation reactions. तो इसके लिए मैंने ये सिल्वर नाइट्रेट का घोल लिया है और ये दूसरी परख नली में मेरे पास सोडियम क्लोराइड का घोल है। तो जैसे हम सोडियम क्लोराइड की कुछ बूंदें सिल्वर नाइट्रेट के घोल में डालते हैं तो एकदम से हमारे पास ये वाइट कलर का सब्सटेंस बन जाता है जो कि इनसॉल्यूबल है, यानी अघुलनशील है। तो जब सिल्वर नाइट्रेट और सोडियम क्लोराइड आपस में अभिक्रिया करते हैं तो इनके अभिक्रिया करने से सिल्वर क्लोराइड के वाइट प्रेसिपिटेट्स बन जाते हैं और साथ ही हमारे पास सोडियम नाइट्रेट बन जाता है जो कि घुली हुई अवस्था में रहता है। दूसरी रिएक्शन के लिए मैंने सोडियम हाइड्रोक्साइड का घोल लिया है और ये ब्लू कलर का कॉपर सल्फेट का घोल है। तो जैसे ही कॉपर सल्फेट के घोल की कुछ बूंदें हम सोडियम हाइड्रोक्साइड में डालते हैं तो ये हमारे पास कॉपर हाइड्रोक्साइड के ब्लू कलर के प्रेसिपिटेट्स यानी अवक्षेप बन जाते हैं और साथ ही हमारे पास ये सोडियम सल्फेट का घोल बन जाता है। तीसरी रिएक्शन के लिए मैंने ये सोडियम हाइड्रोक्साइड का ही घोल लिया है और अब ये मेरे पास मैग्नीशियम सल्फेट है। तो जैसे ही हम मैग्नीशियम सल्फेट की बूंदें सोडियम हाइड्रोक्साइड के घोल में डालते हैं तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के वाइट कलर के प्रेसिपिटेट्स बन जाते हैं। तो क्या ऐसा भी हो सकता है कि हम एक ही test tube के अंदर दो precipitation reactions को इकट्ठा कर लें? तो इसके लिए मैंने ये सोडियम हाइड्रोक्साइड का घोल लिया है। कॉपर सल्फेट डालने पर ये कॉपर हाइड्रोक्साइड के ब्लू कलर के प्रेसिपिटेट्स बन जाते हैं और इसमें ही मैग्नीशियम सल्फेट का घोल डालने पर ये हमारे पास वाइट कलर के मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के भी प्रेसिपिटेट्स इसके अंदर ही बन जाते हैं। तो इस तरह से हम एक ही test tube के अंदर दो precipitation reactions को इकट्ठा कर सकते हैं। I hope कि ये एक्टिविटी आपको पसंद आई होगी। Thank you.